नमस्कार, मैं विपिन Bansal, वास्तु कंसल्टेंट। हमेशा की तरह आज फिर एक नए विषय पर चर्चा करते हैं। आज का जो विषय है वो है कर्ज का बढ़ना। कर्ज उतरने का नाम क्यों नहीं लेता? ऐसा क्या कारण बनता है जिसकी वजह से कर्ज बढ़ता ही रहता है और कर्ज उतरने का नाम नहीं लेता? एक स्टेज ऐसी आ जाती है कि सब कुछ बेचने के बाद भी कर्ज उतरने का नाम नहीं लेता। कर्ज इतना बढ़ जाता है, बार बार कर्ज इतना लेना पड़ता है, हर काम के लिए कर्ज लेना पड़ता है। ऐसा क्या कारण बनता है? आज इस विषय पर चर्चा करेंगे। वास्तुशास्त्र के अनुसार और मेरे अपने अनुभव के अनुसार आपका अपना घर नॉर्थ फेसिंग है और आपका अपने घर का नॉर्थ का भाग, नॉर्थ का फर्श का लेवल किसी भी कारण से फर्श के लेवल में ऊंचा हो गया है तो आपके यहाँ कर्ज बढ़ने के रास्ते हमेशा बने रहेंगे। जब भी जिस भी घर का फ्रंट का भाग, नॉर्थ का भाग फर्श के लेवल में ऊंचा हो जाता है और साउथ का भाग साउथ वेस्ट कॉर्नर से साउथ ईस्ट कॉर्नर तक पूरा का पूरा भाग नीचे रह जाता है, तो ऐसे घर में रहने वाले व्यक्ति को, चाहे उनकी अपनी दुकान है या शोरूम है या छोटी फैक्ट्री है या बड़ी फैक्ट्री है या कई कई फैक्ट्रियां हैं, तो उन लोगों को बार बार हर काम के लिए कर्ज लेना पड़ता है। एक स्टेज ऐसी आ जाती है कि अनचाहे पेपर पर भी उन्हें साइन करने पड़ते हैं। यदि आपके यहाँ इस तरह की समस्याएं आ रही है और आपको लगता है कि आपका कर्ज दिन प्रतिदिन बढ़ रहा है और बार-बार काम करने के लिए कर्ज लेना पड़ता है और आपके घर का नॉर्थ का भाग फर्श के लेवल में ऊंचा है, तो आप अपने घर के साउथ के भाग को साउथ वेस्ट कॉर्नर से लेकर साउथ ईस्ट कॉर्नर तक पूरे के पूरे भाग को नॉर्थ के फर्श के लेवल से ऊंचा कराएं। जब आप नॉर्थ के फर्श के लेवल से ऊंचा कराएं तो उसको एक इंच, डेढ़ इंच, दो इंच, तीन इंच या चार इंच या पाँच इंच या छः इंच, जितना आप आराम से फर्श का लेवल ऊंचा कर सकते हैं उतना आप ऊंचा कराएंगे तो आपके यहाँ जो कर्ज हर रोज़ बढ़ रहा है वो कर्ज बढ़ना कम हो जाएगा और पैसे आने के साधन, इनकम आने के साधन बढ़ जाएंगे और धीरे-धीरे करके आपका कर्ज उतरना शुरू भी हो जाएगा। अगर आपको ये लगता है कि आप अपने उस फर्श को उठाने के लिए सक्षम नहीं है, आपको कहीं से कोई पैसा भी नहीं मिल रहा, तो कोशिश करें कि आप ऐसी जगह को छोड़ दें।
आप इस जगह को छोड़कर कहीं किराए पर जाकर रहना शुरू करेंगे तो आपका कर्ज उतरना शुरू हो जाएगा। लेकिन एक बात का ज़रूर ध्यान रखना है, कहीं ऐसा ना हो कि कुएं से निकले और खाई में गिरे। जब आप कहीं दूसरा घर किराए पर लेने के लिए जाएं तो उसकी Vastu को भी ज़रूर चेक करें, वहाँ के फर्श के लेवल को ज़रूर चेक करें और अंदरूनी घर को भी Vastu के अनुसार ज़रूर चेक करें। अगर वो सही होगा तो आपके यहाँ इनकम आने के साधन बढ़ जाएंगे और जो कर्ज आपके यहाँ बढ़ा हुआ है वो कर्ज धीरे-धीरे करके कम होना शुरू हो जाएगा। आप ऐसा करेंगे तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि कैसे आपका कर्ज उतर गया। जैसे आपका कर्ज बढ़ा था वैसे ही आपका कर्ज उतरना शुरू हो जाएगा। सिर्फ एक हल्की सी गलती, नॉर्थ का फर्श का लेवल ऊंचा हो गया। बहुत सारी जगह ये भी देखने को आता है कि घर पुराना बना हुआ है और हमने दो तीन साल इसमें निकालने हैं, चलो जी गली ऊंची हो गई या नाली बन गई, उसमें हम आगे का फर्श का लेवल ऊंचा कर देते हैं, जिससे कि बारिश का पानी, जो बरसात का पानी होता है, वो सारा का सारा पानी घर से बाहर निकल जाएगा और कुछ समय हमारा इस घर में ऐसे ही निकल जाएगा। लेकिन एक स्टेज ऐसी आ जाती है कि धीरे-धीरे कर्ज बढ़ना शुरू हो जाता है और वो कर्ज उतरने का नाम नहीं लेता। इस तरह की गलती कभी भी नहीं करनी चाहिए। आपको लगता है आपके यहाँ रोड का लेवल ऊंचा हो गया है जिसके कारण आपका घर रोड के लेवल से नीचा हो गया है, तो आप अपने घर के पूरे फर्श के लेवल को ऊंचा करें, सिर्फ नॉर्थ के फर्श के लेवल को ऊंचा ना करें। आप ऐसा करेंगे तो आपके यहाँ बहुत ही अच्छे रिजल्ट जरूर मिलेंगे। अनचाहे पेपर पर भी आपको साइन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप ऐसा कीजिए, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट जरूर मिलेंगे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।